दोस्तों camera सबके मोबाइल में होता है, चाहे आपके पास महंगा मोबाइल हो या फिर सस्ता, 100% दोस्तों आपके फ़ोन में camera जरूर होगा। लेकिन दोस्तों क्या आप जानते हैं इस कैमरे के अंदर एक दो नहीं बल्कि चार ऐसी खुफिया सेटिंग होती हैं जिसके बारे में 99% स्मार्टफोन यूजर्स को पता ही नहीं है। आप लोग दोस्तों आज तक क्या करते होंगे, फोटो क्लिक करना हुआ, camera ओपन किया, फोटो क्लिक कर दिया, बंद कर दिया, इतना काम आप करते होंगे। लेकिन दोस्तों इस कैमरे के अंदर ना जो चार खुफिया सेटिंग दी हुई है उसे अगर आप सीख जाते हैं तो ऐसे धांसू धांसू फोटोज आप अपने Phone camera से लेंगे, जो देखेगा वो चौंक जाएगा। और इतनी कमाल कमाल की ये खुफिया फीचर्स है ना दोस्तों, एक बार अगर आप अपने Phone camera में ऑन कर लेंगे ना तो आपको शॉक्ड हो जाएंगे कि भाई ऐसे ऐसे फीचर्स हमारे Phone camera के अंदर थी और हमें पहले नहीं पता था। सोचो इतनी कमाल कमाल की ट्रिक इस कैमरे के अंदर छिपी है जो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूं। तो अगर आपके भी मोबाइल में दोस्तों camera दिया है ना तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत करना, पूरा देखना। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर कर देना। तो आइए दोस्तों मैं आपको बताता हूं आखिर इस फोन कैमरे के अंदर कौन सी खुफिया सेटिंग दी हुई है जिसे अगर आप ऑन कर लेंगे ना तो आपके मोबाइल Phone camera से ऐसी फोटो आएगी जो देखेगा वो चौंक जाएगा। और ऐसे ऐसे हिडन फीचर है ना दोस्तों, एक बार आप ऑन करेंगे तो काफी कमाल तरीके से फोटोज क्लिक कर सकते हैं, वीडियोस बना सकते हैं, मतलब कि एकदम देख करके मजा आ जाएगा। ठीक है, तो अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार लाइक कर दो। ठीक है, इतनी कमाल कमाल की ट्रिक लाया हूँ। तो सबसे पहले हिडन फीचर को ऑन करने के लिए आपको अपने फोन में camera ओपन कर लेना है। ठीक है, camera ओपन करने के बाद यहाँ पर सेटिंग दिया है, इसी आइकॉन पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर मोर सेटिंग आएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करके सेटिंग के अंदर आ जाना है, यानी कि कैमरे के सेटिंग के अंदर चले आना है। अब यहाँ पर आप आएंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको बहुत से जो कैमरे के सेटिंग्स होते हैं वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब इसी के अंदर दोस्तों जो सबसे पहला हिडन फीचर दिया है वो है दोस्तों मोशन ऑटो फोकस। आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब ये आपके मोबाइल Phone camera के अंदर दिया है, लेकिन आप लोगों ने इसे कभी ऑन ही नहीं किया है। यहाँ पर अगर आप मोशन ऑटो फोकस के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे ये बंद है, जैसा कि आप देख सकते हैं ये पूरा का पूरा फीचर बंद है। और ये फीचर दोस्तों डीएसएलआर के अंदर दिया होता है। सोचो डीएसएलआर वाला फीचर दोस्तों आपके Phone camera के अंदर दिया है, लेकिन आपने इसे ऑन ही नहीं किया है। अब यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले जो आई ऑटो फोकस दिया है इसे अगर आप ऑन कर देते हैं ना तो जब भी दोस्तों आप फोटोज क्लिक करेंगे या फिर वीडियोज बनाएंगे तो ऑटोमेटिक जो camera है जिसकी भी आप वीडियो बना रहे हो उसकी आंखों को फोकस करेगा, समझे हो, जो कि डीएसएलआर के अंदर आपने देखा ही होगा आई ऑटो फोकस दिया होता है। वो चीज दोस्तों आपके मोबाइल के अंदर भी दिया है, लेकिन आपने ऑन नहीं कर रखा था। ठीक है, तो इसे सबसे पहले आपको यहां से ऑन कर देना है। इसे ऑन करने के साथ साथ यहां पर बॉडी ऑटो फोकस भी दिया है, ये जो बॉडी ऑटो फोकस है इसे भी आपको यहां से जो है ऑन कर देना है, जैसा कि आप देख सकते हैं, ताकि दोस्तों बॉडी को अच्छे से फोकस करे और बैकग्राउंड जो है ब्लर आए, समझ रहे हो। तो उसके लिए आपको इसे ऑन कर देना है। जिसके बाद दोस्तों यहीं पर दिया है ऑब्जेक्ट ऑटो फोकस, ये वाला भी सेटिंग दोस्तों आपको यहाँ से ऑन कर देना है।
जिससे दोस्तों अगर आप किसी ऑब्जेक्ट की फोटो क्लिक कर रहे हैं तो भी दोस्तों फोटोज एकदम मतलब कि बोल सकते हो ना लाजवाब आए, ऐसी क्लिक मतलब कि यहाँ पर होगी, ठीक है। तो ये तीनों सेटिंग यहाँ पर जो दिया हुआ है ना, इसे आपको ऑन कर देना है, किसी को भी बंद करके नहीं रखना है, समझ गए। तो ये पहला सेटिंग दोस्तों हिडन सेटिंग हमने यहाँ पर कर लिया है मोशन ऑटो फोकस के अंदर। जिसके बाद दोस्तों अब मैं आपको दूसरे नंबर का खुफिया फीचर बताने जा रहा हूं, जो कि दिया हुआ है शटर बटन के अंदर। अभी तक दोस्तों आप लोगों को फोटोज क्लिक करना होता है तो आप कैसे क्लिक करते हैं, आप बोलेंगे भाई इस पर क्लिक करते हैं फोटोज क्लिक हो जाता है। लेकिन दोस्तों अब आप बोल करके फोटोज क्लिक कर सकते हैं, यानी कि आप अपने फ़ोन को बोलेंगे ऑटोमेटिक आपका फ़ोन जो है फोटो क्लिक कर लेगा। दिखाऊँ मैं आपको, तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, सेटिंग के अंदर आना है, मोर सेटिंग के अंदर चले आना है, यहाँ पर शटर बटन दिया इसके ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पर वॉइस दिया है इसके ऊपर आपको क्लिक करके इस तरह से दोस्तों आपको इसे ऑन कर देना है, ठीक है। यहाँ पर ये ऑन हो जाए, ओके, तो यहाँ पर परमिशन देना होगा, ओके, तो यहाँ पर आप देख लीजिए ये ऑन हो गया। ऑन होने के बाद दोस्तों अब ये ट्रिक जो है आपके Phone camera के अंदर इनेबल हो चुका है। अब दोस्तों जैसे ही वहाँ पर जो वर्ड लिखा था उसे आप बोलेंगे, आपके फ़ोन का कैमरा जो है फोटो क्लिक कर लेगा। दिखाऊँ मैं आपको, यहाँ पर देख लीजिए चीज़, देख रहे हो फोटोज क्लिक हो गया। जैसे मैंने चीज़ बोला ऑटोमेटिकली दोस्तों इसने फोटो क्लिक कर लिया। फिर से दिखाता हूँ, चीज़ देख लीजिए, देख रहे हो, मतलब कि जितनी बार दोस्तों आप वो वर्ड बोलोगे ऑटोमेटिकली आपके फ़ोन का जो कैमरा है वो फोटो क्लिक कर लेगा। तो काफ़ी कमाल की है, फ्रंट एंड बैक कैमरा दोनों में ये काम करता है। चीज़ देख लीजिए, ये फ्रंट कैमरे का जो है फोटो क्लिक कर लिया, देख रहे हो फ्रंट एंड बैक दोनों में ये काम करता है। तो इस ट्रिक को आप अपने मोबाइल के अंदर इनेबल कर सकते हैं, जो कि दिया होता है लेकिन आप लोग इसे यूज नहीं करते। जिसके बाद दोस्तों मैं आपको तीसरे नंबर का कैमरे का हिडन फीचर बताऊंगा, जो दोस्तों आपके बहुत ही ज़्यादा काम आएगा। अक्सर दोस्तों आप लोग इधर उधर जरूर घूमने जाते हैं और बहुत सी सेल्फीज वीडियोस बनाते हैं या फिर फोटोज़ क्लिक करते हैं, लेकिन बाद में दोस्तों आप देखते हैं जब उस फोटोज़ को, तो आपको याद नहीं आता कि ये फोटो आपने किस लोकेशन पर लिया था, किस जगह पर लिया था। लेकिन एक ऐसा ट्रिक बताने जा रहा हूं जिसे अगर आप अपने Mobile Camera के अंदर ऑन कर देंगे ना, तो भाई पूरा का पूरा एड्रेस वहां पर आ जाएगा जब भी आप फोटो क्लिक करेंगे, समझ रहे हो। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, सिर्फ सेटिंग के अंदर चले आना है। जैसा कि आप यहाँ पर देख लीजिए मोर सेटिंग के अंदर यहाँ पर आपको लोकेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, ये बंद होगा, इसे आपको ऑन कर देना है। इसे ऑन करने के बाद दोस्तों अब जब भी दोस्तों यहाँ पर आप फोटो क्लिक करते हैं, जैसे कि हमने यहाँ पर अभी फोटो क्लिक किया, अब इस फोटो के अंदर दोस्तों ऑटोमेटिकली हमारा जो लोकेशन है वो भी आ जाएगा। अब उस लोकेशन को देखने के लिए बस आपको फोटो का ये जो आई बटन दिया होता है इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको लोकेशन के अंदर पूरा का पूरा भाई एड्रेस आ जाता है कि ये फोटो कहाँ पर क्लिक हुआ है, समझ रहे हो। तो इतनी कमाल की ट्रिक है।
जिससे आपको याद रहेगा हमेशा भाई कि आपने ये फोटो किस लोकेशन पे किस जगह पर क्लिक किया था। तो इसे दोस्तों आप ऑन करके अपने Phone camera के अंदर रख सकते हैं। जिसके बाद दोस्तों मैं आपको Phone camera का फोर्थ नंबर का और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फीचर बताने जा रहा हूँ, जो दोस्तों बहुत से लोग जानते नहीं है। मतलब कि Phone camera के अंदर दिया लेकिन वो लोग जानते ही नहीं है। वो ट्रिक क्या है मैं आपको लाइव करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले हम कैमरा को ओपन कर लेते हैं। अब दोस्तों हमें क्या है ना, कोई जैसे कि हमारे घर में प्रोडक्ट पड़ा है और उस प्रोडक्ट के बारे में हमें पता नहीं कि भाई ये कहाँ पर मिलेगा। जैसे कि एक एग्जाम्पल ले लो, ये कैमरे का कैप है, ठीक है। अब ये जो कैप है भाई हमारे घर में है, लेकिन हमें पता नहीं ये कहाँ पर मिलेगा, कितने रुपए का मिलेगा। तो ये चीज़ दोस्तों आप अपने Phone camera के अंदर पता कर सकते हैं। कैसे? एक सिर्फ फोटो क्लिक करके। उसके लिए बस आपको यहाँ पर जो आइकॉन दिख रहा है ना, इसके ऊपर क्लिक करना होगा। ये आपके मोबाइल फ़ोन में नीचे भी आइकॉन मिल सकता है, ठीक है। तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और इस तरह से दोस्तों इसका एक फ़ोटो क्लिक कर लेना है। जैसा कि आप देख लीजिए, फोटो क्लिक करते ही आपको यहाँ पर दोस्तों इसका पूरा देखने को मिल जाएगा, ये कितने रुपए का मिलेगा इंडिया में। जैसे कि तीन सौ बयासी रुपये यहाँ पर दिखा रहा है, फ्लिपकार्ट से आप ले सकते हैं, ईबे से ले सकते हैं और अमेज़न से भी ले सकते हैं। मतलब कि अलग-अलग जगह का यहाँ पर दिया है और इसका क्या नाम है सब कुछ दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो। देख रहे हो, ये आपके मोबाइल Phone camera से हो जाता है। आपको गूगल में जाके सर्च करने की जरूरत नहीं है कि भाई क्या टाइप करूँ, क्या टाइप करने पर आ जाएगा। हर एक वेबसाइट का यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, कहाँ कहाँ आपको ये मिल जाएगा। तो है ना दोस्तों ये काफ़ी लाजवाब ट्रिक। तो ये चार खुफिया ट्रिक दोस्तों हमारे मोबाइल Phone camera के अंदर दिया हुआ है, जिससे अगर आप यूज़ करेंगे तो काफ़ी कमाल तरीके से आप फोटोज़ ले सकते हैं, एकदम बेहतरीन टाइप का। तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू दोस्तों, bye bye and take care.